हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 28 चैप्टर जिसका नाम है the elf singing ये हम करेंगे, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा hindi में, और इस वीडियो के आखिरी में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स भी दूंगा। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक देखो, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। एंड इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया है एक प्लेलिस्ट का, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको 4th Std के सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, ओके। चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे आपको क्या दिया, the elf singing. Elf मतलब क्या होता है बच्चों? एल्फ है ना एक, अ, छोटा सा जीव रहता है जो सिर्फ कहानियों में रहता है, अस-, असली में नहीं रहता है। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको एल्फ बोलते हैं, ठीक है। सिंगिंग मतलब गाना, मतलब कि क्या बच्चों कि ये जो छोटा सा जीव है एल्फ, ये गाना गा रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। An elf sat on a twig, he was not very big. Elf मतलब बच्चों आपको मैंने बताया है, इसको एल्फ बोलते हैं। सेट मतलब बच्चों बैठना, ट्विग मतलब बच्चों एक छोटी सी, अ, प-, पेड़ की टहनी, छोटी सी, ठीक है। अ, और देखो नॉट मतलब बच्चों नहीं, वेरी मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बहुत, बिग मतलब बड़ा। यहाँ पे क्या बोला है कि ये एक एल्फ है जो एक पेड़ की छोटी सी टहनी पर बैठा है और वो बहुत बड़ा नहीं था। He sang a little song, he did not think it wrong. Sang मतलब बच्चों गाना, लिटिल मतलब बच्चों छोटा, सॉन्ग मतलब गीत, नॉट मतलब बच्चों नहीं, थिंक मतलब सोचना, रॉन्ग मतलब गलत। यहाँ पे क्या बोला है कि जो एल्फ है ना बच्चों, ये इसने एक छोटा सा गीत गाया और वो, वो ये नहीं सोच रहा था कि ये कुछ गलत कर रहा है। आगे देखो कहाँ क्या है, but he was on a wizard's ground who hated all sweet sound. But मतलब बच्चों लेकिन, वॉज मतलब था, विजर्ड मतलब जादूगर, ग्राउंड मतलब आप बोल सकते हो जमीन, वो मतलब बच्चों कौन, हेटेड मतलब बच्चों नफरत करना आप बोल सकते हो, ठीक है। अ, स्वीट मतलब बच्चों सुरीला, साउंड मतलब आवाज़। यहाँ पे क्या बोला है, लेकिन ये जो एल्फ था ये एक जादूगर की ज़मीन पर था, जादूगर के एरिया में था, जिसे सब सुरीली आवाज़ जितनी भी है सबसे नफरत थी उसे, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या दिया है, elf elf take care of yourself. देखो अभी बच्चों एल्फ किसको बोलते हैं आपको बताऊं, ये जो छोटा सा जो है ये एल्फ है। अ, टेक केयर मतलब बच्चों अपना ध्यान रखो, अपना ख्याल रखो, योरसेल्फ मतलब बच्चों खुद का। तो देखो अभी पोएट है जो कवि है वो क्या बोल रहा है, अभी देखो एल्फ को बोल रहा है एल्फ एल्फ अपना ध्यान रखो, क्यों? देखो आगे देखते हैं, he is coming behind you to seize you and bind you and stifle your song. Coming मतलब बच्चों आना, बिहाइंड मतलब पीछे, सीज मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पकड़ना, बाइंड मतलब बच्चों बांधना, ठीक है, बांधने को हम बाइंड, बाइंड बोलते हैं, स्टिफल मतलब बच्चों दबाना, सॉन्ग मतलब गाना, गीत जो रहता है, ठीक है।
तो अब देखो पोएट क्या बोल रहा है कि वो तुम्हारे पीछे आ रहा है तुम्हें पकड़ने के लिए और तुम्हें पकड़कर बांधने के लिए और तुम्हारा जो गाना है उसको बंद करने के लिए। कौन आ रहा है? ये जादूगर आ रहा है। देखो यहाँ पे ये जादूगर है, इसको बोलते हैं विजार्ड। विजार्ड इंग्लिश में विजार्ड बोलते हैं और हिंदी में हम जादूगर बोलते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे देखो क्या है, the wizard the wizard he changes his shape. Wizard मतलब बच्चों जादूगर, ठीक है। चेंजेस मतलब बदलना, शेप मतलब आकार। अभी कवि क्या बोल रहा है बच्चों देखो कि ये जादूगर जादूगर ये अपने अब आकार बदल रहा है। कैसे आकार बदल रहा है देखते हैं। In crawling along an ugly old ape a poisonous lizard. Crawling मतलब बच्चों रेंगना, अलोंग मतलब साथ में, अगली मतलब बदसूरत, ओल्ड एप मतलब बच्चों पुराना बंदर, पॉइजनस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जहरीला, लिजर्ड मतलब बच्चों आप बोलते हो छिपकली। अब क्या बोले देखो वो कैसे कर रहा है, वो रेंगते हुए आ रहा है और एक बहुत ही भयानक एप बन रहा है, बंदर बन रहा है और, और एक बहुत ही जहरीला वो छिपकली भी बन रहा है। ये सब वो आकार अपने बदल बदल के ये सब बन रहा है ये जादूगर। देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखो एक भयानक यहाँ पे एप बन गया है, देखो कितना खतरनाक लग रहा है और ये बेचारे एल्फ को दौड़ा रहा है। फिर देखो यहाँ पे एकदम जहरीली छिपकली बन गया है एप के पी-, एल्फ के पीछे, देखो ये जा रहा है पकड़ने के लिए। ओके, आगे देखते हैं। A spotted spider, a wormy glider. अब देखो और क्या बन रहा है, स्पॉटेड स्पाइडर मतलब बच्चों, स्पॉटेड मतलब आप बोल सकते हो जिसपे ऊपर दाग रहे ढेर सारे, स्पाइडर मतलब मकड़ी, वोमी ग्लाइडर मतलब बच्चों ये देखो यहाँ पे वोमी मतलब बच्चों एक ये ऐसा कीड़ा बन रहा है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि देखो ये और क्या बन रहा है, एक ऐसा ही देखो यहाँ पे ये स्पॉटेड स्पाइडर इसको बोला है, देखो इसके ऊपर ऐसे दाग है ना, तो बोल रहा है अब वो ऐसे एक दाग वाला बहुत खतरनाक मकड़ी बन रहा है और एक कीड़ा भी बन रहा है, ये सब आकार चेंज कर रहा है। आगे देखो क्या है, the wizard the wizard he is up on the bough. Wizard मतलब बच्चों जादूगर, अप मतलब ऊपर, बो मतलब बच्चों क्या होता है, जो पेड़ की जो सबसे मोटी शाखा रहती है ना, जो टहनी रहती है, उसको हम बोलते हैं, उसको सबसे मेन जो ब्रांच रहता है, जो शाखा सबसे मोटी रहती है पेड़ की, उसको बोलते हैं। ठीक है, तो क्या बोल रहा है अभी देखो कि जो ये जादूगर, ये जो जादूगर है अभी वो पेड़ के सबसे जो मोटी वाली जो शाखा है, सबसे जो मोटी जो टहनी है, उस पर चला गया है। He will bite, he will bite through your gizzard, he is close to you now. He will, देखो बच्चों ही जो यहाँ पे लिखा है ना, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, इसको हम बोलते हैं ही विल. देखो ये ही विल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो बाइट मतलब बच्चों काटना, गिजर्ड मतलब बच्चों क्या होता है, पेट की जो थैली रहती है, जो पेट रहता है, उसको हम बोलते हैं। ठीक है, उसको हम गिजर्ड बोलते हैं। क्लोज मतलब पास, नाउ मतलब अब। अब देखो अब कवि क्या बोल रहा है कि आ, आ, अब वो तुम्हारे पेट में जो है काट लेगा, अब वो तुम्हारे बहुत ही ज़्यादा पास है। ऐसे कवि ये एल्फ को चेतावनी दे रहा है। आगे देखते हैं क्या है।
यहाँ पे देखो क्या है, the elf went on with song, with his song, it grew more clear and strong. Elf मतलब बच्चों देखो ये एल्फ है, ओके। वेंट मतलब जाना, विथ मतलब बच्चों साथ, सॉन्ग मतलब गीत, ग्रू मतलब बच्चों बढ़ना, मोर मतलब ज्यादा, क्लियर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो साफ, स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत। अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो एल्फ था, ये एल्फ है जो, ये गाता गया गाता गया, अपना गीत जो था उसको गाता गया और उसका गीत है बहुत ही ज़्यादा और भी एकदम सुंदर और क्लियर होता गया और ज़्यादा उसका गीत है मजबूत होता गया, बहुत ज़्यादा तेज होता गया। It lifted him into air, he floated singing away with rainbows in his hair. Lifted मतलब बच्चों आप बोल सकते हो उठाना, एयर मतलब हवा, फ्लोट मतलब बच्चों तैरना, सिंगिंग मतलब बच्चों गाना, अवे मतलब दूर, रेनबो मतलब बच्चों इंद्रधनुष, हेयर मतलब बच्चों बाल, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि वो देखो वो गाता रह रहा था, उसकी वजह से गाने की वजह से क्या हुआ, वो, आ, अपने ऐसे गाते गाते अपने पंख खोल के वो हवे में उड़ने लगा और हवे में तैरने लगा गाते गाते, और, और इतने ऊपर चला गया कि जो रेनबो जो इंद्रधनुष है वो उसके बालों से छूने लगे, बालों से टच होने लगे, वो उड़ता हुआ ऊपर चला गया, ठीक है। देखो यहाँ पे पंख निकाल के उड़ रहा है ये। आगे देखते हैं, While the wizard worm from his creep made a sudden leap, fell down into a hole. While मतलब बच्चों जब, विजर्ड वॉर्म मतलब बच्चों क्या है, जो, जो, जो जादूगर ये कीड़ा बना रहता है उसको बोला है विजर्ड वॉर्म, ठीक है। क्रीप मतलब बच्चों आप बोल सकते हो रेंगना, ठीक है। मेड मतलब बच्चों बनाना, सडन मतलब बच्चों अचानक, लीप मतलब बच्चों, अ, छलांग लगाना, फेल मतलब गिरना, डाउन मतलब नीचे, होल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो, अ, छेद, ठीक है, या तो अब, अ, आप खड्डा भी बोल सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं अभी कि जब जो ये विजार्ड वो मतलब जब जो जादूगर जब एक, अ, कीड़ा बना हुआ था तो उसमें वो अचानक जब रेंगते हुए जब छलांग लगाने गया तब क्या हुआ, वह एक होल के अंदर गिर गया, एक खड्डे के अंदर गिर गया। आगे क्या हुआ देखो, and ere his magic word he could say was eaten up by a mole. Ere मतलब बच्चों क्या होता है, देखो एयर मतलब वो होता है बिफोर, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं पहले, ठीक है। मैजिक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जादू, वर्ड मतलब शब्द, कुड से, से मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बोल सकना, ईटन मतलब बच्चों खाया जाना, मोल बच्चों मोल क्या होता है, मोल एक तरीके का जानवर है, देखो आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है ना, इसको हम मोल बोलते हैं, ओके। तो यहाँ पे क्या बोला है कि देखो इससे पहले कि वो अपने जादुई शब्द बोल पाता उस खड्डे में, वो एक, अ, जानवर के अ, जानवर ने उसको खा लिया, जिसका हम बोलते हैं मोल, उस जानवर ने उस जादूगर को खा लिया। यहाँ पे हमारी ये पोएम खत्म हो गई, ठीक है। और देखो ये पोएम किसने लिखा है, विलियम एलिंगम, इन्होंने लिखा है, ठीक है बच्चों। अभी हम इसके क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। मैंने आपके लिए लिख के रखा है, आप पेंसिल और बुक लेके बैठ जाओ और फटाफट लिख लो, ओके।
तो देखो बच्चों यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है, देखो क्या the elf singing. इसमें देखो पहला आपको क्या दिया हुआ है, रीड द पोएम अलाउड। मतलब बच्चों आपको जो ये, ये पोएम है, जो आपको ये कविता है, ये आपको खाली पढ़ना है, ठीक है, इसमें लिखना आपको कुछ नहीं है। सेकंड क्या है देखो, write the pairs of rhyming words you find in this poem. मतलब बच्चों आपको क्या लिख करना है, आपको जो राइमिंग वर्ड है मतलब जो दो शब्द है एक जैसी जिसकी आवाज़ है वो लिखना है आपको, ठीक है, भले से उसका मतलब अलग रहे लेकिन उसको आवाज़ जो है एक जैसी लगे। पहला क्या है देखो इसमें ट्विग बिग, ट्विग मतलब बच्चों लकड़ी का टुकड़ा, बिग मतलब बच्चों बड़ा। देखो बच्चों ट्विग और बिग एक जैसी आवाज़ आ रही है ना, तो ऐसे आपको लिखना है। सेकंड क्या है देखो सॉन्ग, इसमें देखो रॉन्ग, देखो दोनों की आवाज़ सेम आ रही है, सॉन्ग रॉन्ग। तो देखो सॉन्ग मतलब होता है गाना, रॉन्ग मतलब गलत, ठीक है। थर्ड आपको देखो ग्राउंड, ग्राउंड मतलब बच्चों ज़मीन, साउंड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो गीत, ठीक है, सॉरी साउंड मतलब आवाज़। तो देखो यहाँ पे भी दोनों की आवाज़ सेम सेम आ रही है, ग्राउंड साउंड, ठीक है। फोर्थ क्या देखो आपको विजर्ड, विजर्ड का राइमिंग वर्ड रहेगा लिजर्ड। तो देखो दोनों की आवाज़ सेम है, विजर्ड लिजर्ड। तो इसमें आपको देखो विजर्ड मतलब जादूगर, लिजर्ड मतलब छिपकली, ठीक है। फिफ्थ आपको एयर, एयर का जो राइमिंग वर्ड रहेगा वो रहेगा हेयर। देखो आवाज़ सेम है दोनों की, एयर हेयर, एयर मतलब बच्चों हवा, हेयर मतलब बाल। सिक्स क्या है देखो बच्चों अवे, अवे मतलब दूर, से मतलब बच्चों बोलना, ठीक है, बोलो। तो देखो इसमें अवे और से दोनों की आवाज़ सेम सेम लग रही है, तो ऐसे राइमिंग वर्ड बनते हैं, ओके। आगे देखो क्या है आपको, आगे यहाँ पे आपको दिया हुआ है, हाँ यहाँ पे देखो आपको दिया हुआ है complete the following in your own words. मतलब बच्चों आपको ये सब कंप्लीट करना है अपने ओन वर्ड्स में, जो भी खाली आपको जगह दी है। एक क्या है देखो, the elf could sit on a twig because, आपको आंसर क्या लिखना है देखो, ही वॉज क्वाइट स्मॉल। मतलब बच्चों जो एल्फ है वो ट्विग मतलब छोटी सी टहनी पर बैठ सकता था क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा छोटा था, इसलिए। बी क्या देखो, the elf loved to sing songs, आपको आंसर लिखना है टू सिंग सॉन्ग्स, मतलब बच्चों जो एल्फ है उसको गाना गाना बहुत ही ज़्यादा पसंद था, ठीक है, गीत गाना बहुत ही ज़्यादा पसंद था। अभी देखो आपको सी में क्या दिया हुआ है, सी में आपको दिया हुआ है यहाँ पे देखो the wizard hated all sweet sounds, आपका आंसर करेगा ऑल स्वीट साउंड्स। इसका मतलब है कि बच्चों जो जादूगर है उसे जितनी भी वो सुरीली और अच्छी आवाज़ें थी उससे उसको नफरत थी, वो उसे पसंद नहीं थी, ठीक है। अभी देखो आगे हम देखते हैं डी में क्या है। डी में है if the elf was not careful the wizard would seize him and tie him up and stop his song. आपका आंसर रहेगा seize him and tie him up and stop his song, ठीक है। इसका मतलब बच्चों अगर जो एल्फ है वो चौकन्ना नहीं रहता तो क्या जादूगर जो है वो उसे पकड़ लेता, उसको बांध कर उसका गाना बंद कर देता, ठीक है। आगे चलो, आगे देखते हैं क्या है आपको।
यहाँ पे देखो आपको ई में क्या दिया हुआ है, as the elf song grew clear and strong it lifted him up into the air. आपका आंसर रहेगा it lifted him up, it if it lifted him into the air. मतलब बच्चों इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे जो एल्फ है उसका गाना अच्छा साफ और क्लियर होते गया, मजबूत होते गया, वो हवा में ऊपर उड़ता चला गया, ठीक है। एफ क्या है देखो आपको, the wizard worm made a leap and fell down into a hole and was swallowed by a mole. आपका आंसर रहेगा देखो fell down into a hole और बाय अ मोल। मतलब बच्चों कि जो आ, कीड़ा बना रहता है जादूगर, जब वो, वो बन के जब छलांग लगाने जाता, ज-, जाता है तब वो एक होल में गिर जाता है, एक खड्डे में गिर जाता है और उसे एक मोल जो जानवर है वो खा जाता है, ठीक है। वो जो खड्डे के अंदर वो जानवर रहता है, ठीक है, वो उसे घोट जाता है। आगे देखते हैं क्या है। आगे देखो आपको यहाँ पे क्या दिया हुआ है, फोर्थ है आपको डिस्कस द फॉलोइंग। मतलब बच्चों ये आपको इसका डिस्कस करना मतलब चर्चा करना है। एक है देखो why the wizard can take only frightening and ugly shape. मतलब बच्चों जो विजर्ड है, जो जादूगर है, वो सिर्फ एक खतरनाक भयानक ही बदसूरत आकार क्यों ले सकता है? तो आपका आंसर क्या है, because the wizard want to catch the elf to seize and bind him and stifle his song. मतलब बच्चों क्योंकि जो विजर्ड जो जादूगर है उसको एल्फ को पकड़ना था, उसे बांधना था और उसका गाने को रोकना था, इसलिए वो ऐसे, आ, बदसूरत जो अश-, आकार ले रहा था ये सब जानवर के, ताकि वो उसे डरा के उसको उसका गाना रोक पाए, ठीक है। बी क्या है देखो, does the elf sing a happy song. मतलब बच्चों क्या जो एल्फ है वो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा गाना गा रहा था, सुरीला गाना गा रहा था। तो आपका आंसर क्या है, yes the elf was singing a happy song because the wizard hates all sweet song. तो आंसर क्या है, हाँ जो एल्फ है वो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा गाना गा रहा था क्योंकि देखो जादूगर को अच्छे गाने नहीं पसंद थे, इसीलिए वो उसे पसंद नहीं आ रहा था, तो मतलब इसका एल्फ अच्छा गाना गा रहा था, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.